हेलो फ्रेंड्स, मैं Divyanshu nishith एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल बिल्कुल सही देखा, जो इस समय एक बहुत ही गर्मा गर्मी का माहौल बना हुआ था, जो यूथ में ख़ास तौर से एक बहुत गुस्से का भी माहौल था। ये जो सम्विदा कानून आ रहा था कि अगर नौकरी में अपॉइंटमेंट होता है तो पहले पाँच साल आपको संविदा पे रहना पड़ेगा और हर साल दो सेमेस्टर वाइज कुछ एक टेस्ट होंगे, उनमें साठ परसेंट मिनिमम मार्क्स लेके आना ज़रूरी है और सक्सेसफुली ये पाँच साल जिनके कंप्लीट हो जाएंगे उन्हीं को परमानेंट किया जाएगा। और इसके साथ में जो एक पचास साल रिटायरमेंट वाला, ये भी काफ़ी चीज़ चल रही थी कि अब रिटायरमेंट भी गवर्नमेंट जॉब से पचास साल पे होगा। बहुत सारी चीज़ें हम लोग के सुनने में चल रही थी और काफ़ी टेंशन भी हो गई थी कि ये बेरोज़गारी के चलते हुए ये सारी चीज़ें अगर चलती रहीं तो क्या सरकारी नौकरी का भविष्य होगा, कैसे स्टूडेंट्स जो लगे हुए हैं दिन रात अपनी मेहनत करने में और उनके लिए वैकेंसीज सामने नहीं है, वैकेंसीज आती हैं तो एग्जामिनेशन में दुनिया भर की दिक्कतें होती हैं। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए जो सम्विदा कानून था इस पर काफ़ी सारे बवाल सारी जगहों पे देखा, प्रयागराज में स्पेशली कि स्टूडेंट्स ने जुलूस वगैरह निकाला तो वहाँ पे काफ़ी पुलिस के साथ उनकी झड़प भी हुई है। आप कुछ एक फ़ोटोज़ देख सकते हैं। तो फिलहाल ये एक सरकार की तरफ से एक बहुत ही राहत मिलने वाली एक जो खबर आ रही है, और वो ये खबर इसी वजह से कि ये इतना ज़्यादा जो स्टूडेंट्स ने एक तरह का आंदोलन जो एक खड़ा कर दिया संविदा के ख़िलाफ़, तो बहुत ही अच्छा है कि इसका प्रभाव ही मिला हमको गवर्नमेंट की तरफ से कि आप देख सकते हो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य बोले सरकारी नौकरियों में संविदा की बात काल्पनिक। तो अभी इसका मैं आपको सोर्स भी बता दूंगा, ये सोर्स मेरे को कहाँ से मिला। फिलहाल जो न्यूज़ जो हमारे लिए जाननी ज़रूरी है वो न्यूज़ आप देख लीजिए पहले। आ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, प्रदेश सरकार ने सरकारी नौकरियों के नियम में कोई बदलाव नहीं कर रही है, ठीक है ना, यानी UP GOVERNMENT कोई भी चेंजेस नहीं करेगी। न शुरुआत में पाँच साल संविदा पर काम लिया जाएगा, न ही रिटायरमेंट की आयु सीमा पचास साल की होगी। सारी बातें काल्पनिक हैं व निरर्थक हैं, यह कहना है प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य का, ठीक है ना। सरकारी नौकरियों में चयन के बाद पाँच साल संविदा पर काम लेने को लेकर प्रतियोगी छात्र विरोध कर रहे हैं। प्रयागराज आए केशव ने शुक्रवार को सर्किट हाउस में सरकार की स्थिति स्पष्ट की। कहा कि मुद्दा विहीन विपक्ष युवाओं को गुमराह कर रहा है, युवा विपक्ष के बहकावे में ना आए, सरकार भर्तियों में किसी प्रकार का बदलाव नहीं करेगी। तो दोस्तों ये बेसिकली ये जो केशव प्रसाद मौर्य जो हमारे डिप्टी सीएम हैं, इन्होंने जो चीज़ बोली है, अब इसके आगे कुछ एक ट्वीट्स हैं जिनको मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये सीएम ऑफिस का जो go UP official Twitter handle है, सीएम श्री माई yogi adityanath जी ने सभी विभागों को रिक्त पदों का विवरण उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि बीते साढ़े तीन वर्ष में संपन्न तीन लाख पदों पर चयन प्रक्रिया के अनुरूप आगामी तीन माह में भी भर्ती प्रक्रिया संचालित करते हुए छः माह में नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएँ। जो दो हज़ार सत्रह से जो अभी तक जो भी वैकेंसीज फिल करी गई हैं, अभी मैं आपको उसका भी डिटेल बताऊंगा कि कौन सी वैकेंसीज़ की बात हो रही है, उन्हीं के आधार पे इन्होंने कहा है उसी चयन प्रक्रिया के अनुरूप जो अगले तीन माह में जो भी विभाग हैं जिनमें भी वैकेंट सीट्स हैं, खाली पद हैं, उनको भर्ती की जाए और कोशिश करके छः माह में नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएँ। ठीक है, आपको मैं और भी दिखा देता हूँ।
ये देखिए, यहाँ पर सारी नियुक्तियों का डिटेल है। ये भी सेम उसी ट्विटर हैंडल का डिटेल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मुख्यमंत्री श्री माई yogi adityanath जी के कुशल निर्देशन में मार्च 2017 से अब तक प्रदेश की सरकार द्वारा पुलिस विभाग यानी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के अंतर्गत एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ तिरपन नियुक्तियाँ की, की जा चुकी हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं बाकी अन्य विभागों में हुई जो भर्तियाँ हैं या नियुक्तियों को मिलाकर अब तक वर्तमान सरकार की कार्यकाल में सरकारी विभागों में विभिन्न पदों पर कुल दो लाख चौरानवे हज़ार अस्सी नियुक्तियां की जा चुकी हैं एवं पुलिस विभाग की सोलह हज़ार छः सौ उनतीस और शिक्षा विभाग की उनहत्तर हज़ार भर्तियां प्रक्रियाधीन हैं। अब ये फाइनल नहीं हुई हैं तो ये भी प्रोसेस में है। ठीक है, तो इस प्रकार से दो लाख चौरानवे हज़ार अस्सी भर्ती किए गए पदों एवं पचासी हज़ार छः सौ उनतीस प्रक्रियाधीन भर्तियों का कुल योग तीन लाख उन्नासी हज़ार सात सौ नौ है। ठीक है, तो ये बेसिकली जो डिटेल है वैकेंसी डिटेल वो मैंने आपको बता दिया। तो इसी आधार पे उन्होंने कहा है कि अगले तीन माह में जो भी वैकेंट पद हैं, खाली पद हैं, उनकी भी भर्ती कराई जाए और छः महीनों में उनको नियुक्ति पत्र दिया जाए। ठीक है, फिर ये जो yogi adityanath जी का जो एक ट्विटर हैंडल है वहाँ से जो एक युवाओं के लिए एक संदेश उन्होंने दिया है, सभी विभागों में रिक्त पदों के सापेक्ष नियुक्ति प्रक्रिया को शीघ्र पूरा करने के लिए विभागों को रिक्तियों के आंकड़े कल तक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, ये जो ट्वीट है ये आज ही का है। आज का मतलब हो गया 18 सितंबर। ठीक है, 18 सितंबर का ही ट्वीट है ये, कुछ घंटे पहले का। और इसके साथ ही मैं अगर नेक्स्ट हम ट्वीट को देखें तो हमारे युवा साथियों में प्रतिभा है, क्षमता है, मेधा है। वर्तमान UP GOVERNMENT सभी को बिना भेदभाव के समान अवसर उपलब्ध करा रही है। सभी विभागों में रिक्त पदों पर चयन की प्रक्रिया शीघ्रातिशीघ्र प्रारंभ होगी। हमारा प्रयास है कि आगामी छः माह में सभी विभागों में चयन प्रक्रिया को संपन्न करा लिया जाए। तो गाइस थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान ये दीजिएगा कि यहाँ पर कोशिश ये पूरी की जाएगी कि छः माह में कंप्लीट हो जाए। हालांकि जो भी रिजल्ट होगा वो हमारे आपके सामने आ जाएगा बहुत ही जल्दी। ठीक है, तो फिलहाल इनकी तरफ से जो डिक्लेयर किया गया है वो मैंने आपको बता दिया। अब इसी श्रृंखला पे एक मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो एबीपी न्यूज़ की जो एंकर हैं रोमाना इसार खान, इन्होंने संविदा पर संग्राम पर सवाल किया तो बीजेपी यूपी के जो प्रवक्ता हैं, जो बीजेपी यूपी मीडिया के प्रभारी ये नवीन जी हैं, उन्होंने जानकारी दी है माई yogi adityanath सरकार पाँच साल की संविदा का कोई नियम नहीं बना रही है, ना ही ऐसा कोई कैबिनेट नोट है, ये सिर्फ विपक्ष का फैलाया भ्रम है। तो गाइज़ अब ये एग्जैक्टली है क्या चीज़, किसका फैलाया हुआ है, क्या र्यूमर है, what ever it is. फ़िलहाल जो भी है तो मेरी सिर्फ एक ही अपील है, एक ही रिक्वेस्ट है सभी से, आप सभी से, और साथ ही साथ हर एक, चाहे वो सत्ता पक्ष का व्यक्ति हो चाहे वो विपक्ष का हो, कि कुछ भी आप लोग करिए, कोई भी राजनीति का स्तर अपनाइए, लेकिन इस तरीके का और इतना नीच स्तर बिल्कुल मत अपनाइए जिसके ज़रिए स्टूडेंट्स की भावनाएं आहत हों, या स्टूडेंट्स को आप अगर अपना मोहरा बना के यूज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ वो चीज़ें बिल्कुल मत करिए। हालांकि ये बहुत ही अच्छी चीज़ रही कि केशव प्रसाद मौर्य ने ये चीज़ सामने आके बोली, सो that कि अब ये चीज़ हमारे सामने क्लियर है कि ऐसा कुछ भी होने नहीं जा रहा है। ये सारे या तो र्यूमर्स हैं या अगर ऐसी कोई चीज़ चली है तो वो चीज़ उन्होंने सरकार ने वापस ले ली है स्टूडेंट्स का विरोध देखते हुए, ठीक है ना। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। और इसके साथ ही साथ गाइस आपको मैं अब सोर्स दिखा देता हूँ कि ये सोर्स मेरे को कहाँ से मिला है। जागरण मीडिया की ऑफिशियल वेबसाइट से, जहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य बोले सरकारी नौकरियों में संविदा की बात काल्पनिक, ठीक है ना, जो अभी आर्टिकल मैंने आपको दिखाया था। तो ये बेसिकली जो सोर्स है हमारे पास, ये सोर्स जागरण का है, तो यहाँ से मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ और आप खुद भी यहाँ से देख सकते हैं। फ़िलहाल अभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है हम सभी लोगों के लिए, जितने भी बेरोज़गार हैं, जितने भी कॉम्पिटिटिव प्रिपरेशन कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उन सभी के लिए कि आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए, डेफिनेटली वैकेंसीज आएंगी। और चूँकि 2022 में चुनाव भी हैं तो एक बहुत ही प्रबल संभावना है कि 2021 में अच्छी खासी वैकेंसीज आनी चाहिए और उनका जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो भी बहुत जल्दी ही होगा। तो प्लीज़ आप लोग अपनी तैयारी में फोकस करिए, बजाय किसी भी इधर उधर की तीन पाँच में ध्यान दिए बिना। और ठीक है, इसी के साथ अगर फर्दर कोई और लेटेस्ट अपडेट आता है डेफिनेटली वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और दोस्तों, जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इसके साथ ही साथ गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए, सो that कि हर एक स्टूडेंट तक ये चीज़ पहुंच सके, ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, बजाय उनके किसी भी तरह के कन्फ्यूजन में रहने के। ठीक है, चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, keep focusing on your preparation.